विल्लो एंड वेलकम बेग किसूर इंगलिश टिचिंटर तिर्वनिग एंसुपोर्ट आज हम लोग बीए पार्ट वन में का ट्रू लॉब चप्टर पढ़ने जा रहे हैं ट्रू लॉब चप्टर का आज नोट्स हम लोग पढ़ेंगे ओडेजियों दीखे क्रिश्चिनieß है गीव अ क्रिकल अप्रिसेशन ओफ दावं क्रूल प्रूलाव के बारे में एक प्रिटिकल अप्रिसियेशन करना है जैनि एक सच्चा परेम का बराए करना है लेकिन अलोचनात्म बढ़ाई करना है अब देखिए इस च्टर को अपना से का नोट्स पढ़िये फिस पोईम यह कविता जो हैं एंटाइटल्ड टू लव जिसका नाम टू लव है और दा मैरेज उब टू मायंड्स और टू लव को दा मैरेज उब टू मायंड्स भी कहा गया है has been composed यह रचना किया गया इस chapter का इस true love नम की कविता का by the greatest English poet अंगरे जी भासा के महान कभी की द्वारा and dramatist और नाटक कर William Shakespeare की द्वारा Shakespeare defines the identity of true love Shakespeare जी जो defines परिवासित करते the identity of true love कि सच्चा प्यार जो है को define करते हैं सच्चा प्यार को परिवासित करते हैं Shakespeare जी to him उसके अनुशार उनके अनुशार, Shakespeare जी के अनुशार marriage is not an impediment impediment मुझे दाबादा Shakespeare जी करते हैं कि साधी बादा नहीं है to the way of true love सच्चे प्यार के मार्ग में साधी बादा नहीं बन सकता है true love is infinite and never changes सच्चा प्रेम कभी भी नहीं बदलता है and never changes and alters if an alteration is found alteration means हुआ कि एक तरह से आपको यह कोई एक option मालने जी का option मिल जाए तो सच्चा प्यार नहीं बदल जाता है option means हुआ कि मालने जी आपको की पत्नी है उससे कोई सुन्दर लर्की मिल गई महला मिल गई आपको ऐसा नहीं है कि उस महला को देखने के बाद आपका प्रेम बदल जाता है या बदल जाएगा it does not remove with the remover या remove नहीं हो सकता है नहीं हट सकता है remover से यानि आशा नहीं है कि यदि अच्छा प्यार अच्छी लर्की यदि मिल गई अपनी पत्नी से अच्छी तो फिर आपका प्यार बदल जाएगा the quiet लेखक जो है compares to love सच्छे प्यार का compare करते तुलना करते है to a tower light tower light say which does not blow out जो नहीं बुझता है at the gust of the tempest जो कि gust of the tempest यानि कि यह कि आंधी तुफान से भी जो नहीं बुझता है tower light होता है जिसको देखकर नावी अपने रास्ता का पता लगाता है it is a static and nothing can say it it is a static what tower light जो होता है वह a static होता स्पीर होता है and nothing can say it इसको कोई हिला भी नहीं सकता है again the point compares लेखक compare करते तुलना करते true love सच्छे प्यार का with the polar star ध्रुबतारा से compare करते हैं when the sailors जब नावी के अच्छी समुंदर में grows in the dark for direction दिसा के लिए भटकते हैं दिसा को कोई के the polar star तब ध्रुबतारा जो है helps them नावी को मदद करता है to find out the direction दिसा को पता लगाने में it saves the life of the sailors या sailors या नावी के जीवन को भी बचाता in danger खत्रा से एट सी समुंदर में Shakespeare gives one of the finest examples Shakespeare जी एक अच्छे उदाहरन पेश करते हैं of perishable things की बरवाद होने life जो वस्तू है याने Shakespeare जी का कहना है कि हमारी शुंदरता जो है या बरवाद हो जाता है हमारा जो शुंदरता है वह शुदा रहने वाला नहीं है all the physical beauty Shakespeare जी के अनुसार जो भी हमारा physical beauty है जो भी हमारी शुंदरता हैं कजरी लिए आखे हो या गुलाबी होट हो या सब बरवाद हो जाता है विजिकल ब्यूटी जी केज बरवाद हो जाता है with the passage of time शुमा के साथ है and a space है a space means वाकी time and a space means वाकी शुमा है और a space means gap मिलने के बाद मालेजे की दो मेहना आप अपनी पत्नी को नहीं देखे या किसी आदमी से आज आपको खुब महबत है कुछ दिन आप नहीं देखे gap हो गया, space हो गया दोनों के बीच तो प्यार में फ़रां फ़रा खटास आ जाता है, बदल जाता है रोजी leaves जो गुलावी होट है and chicks गाले है with lustrous eyes और कजरीली आखे जो है within the compass या सब भी जिसा में चले जाता है of the cycle of death मिर्तियू के हसिया के और चले जाता है यानि गुलावी गुलावी गाल हो या कजरीली आख हो गुलावी ओठे हो इन सब का भी सुन्दरता उम्र के साथ खत्म हो जाता है in fact beauty is overshadowed और जो हमारा सुन्दरता है धक जाता है with wrinkles जोरियों के साथ यानि भुड़ापा आने के बाद हमारा ओठी इत्यादी जो भी सुन्दरता है वह खत्म हो जाता है हमारा दात तूट जाता है हमारी गाल जो उस दिन तक चमकता कुछ दिन पहले तक चमकता रहता है वह जो उसमें जुरियां आ जाता है they despair from the surface of the earth हमारा सारी डिक सुन्दरता जो है bubbles of water के जेशा है जिस परकार से आप जानते हैं कि पानी का बुलबुला थोरा दिन के देर के रहने के बाद खत्म हो जाता है उसी परकार से हमारा सुन्दरता भी कत्म हो जाता है but no time and space लेकिन कोई भी शमय या दूरी can bring any change परिवर्तन नहीं ला सकता है in case of true love यदि सच्चा प्रेम हमारा है इसमें कोई भी शमय या दूरी हमारे प्रेम का बाद नहीं बन सकता it goes with the love her and beloved till the fag it goes with the love her and beloved यह जो है love her यह प्रेमी और प्रेमिका के साथ तब तक जाता है सच्चा प्रेम तब तक बना हुआ राता till the fag जब तक जर जर नहीं हो जाता Buddhaappa तक सच्चा प्रेम बना हुआ राता है end of life जीवन के अंत तक बना हुआ राता है it remains with them till they breathe their last it remains with them प्रेमी और प्रेमिका के साथ सच्छा प्रेम तब तक बना हुआ राता है, तिल दे ब्रीद देर लास्ट जब तक कि वो अंतिम सांस नहीं ले लेता है, दा पॉलों लाइन यहाँ पर जो दिया वा लाइन है, और टेस्टिमोनी तु दा क्लेम ओफ दे ग्रेट मास्टर, लब्स नॉट तक पॉल और टेकि यह एक ठेस्टिमोनी तु दा क्लेम ओफ दे ग्रेट मास्टर, लब्स नॉट तक फूल दो रोजी लिप संचिख विधिन, इज बंदिं सिकल कमपास कम, Love alters not with the brief hour and weeks, but bears it out even to the age of doom. देखिए, Great Master जो Shakespeare जी है, वो कहते है, Love's not timeful, प्यार जो है, समय का मुर्क नहीं है, वो समय के साथ नहीं चलता है, दो रोजी लिप्स जबके हमारी गुलाभी ग्याल जो है, चीक सोठे जो है, विदिन इस वेंडिंग सीकल से यह सब चले जाता है, कम पास कम, यह सब हशिया में चले जाता है, मिर्की रूपी हशिया में बोड़ा पाता है, सब बदन जाता है, Love alters, यही सच्चा प्यार नहीं हो, तो प्यार बदल जाता है, Love alters note with his brief hours, सच्चा प्यार है, तो वह थोरे शमय में नहीं बदलता है, and weeks थोरे सब्ता में नहीं बदलता, but we are should out even to the age of doom, यह age of doom, यहनि बरवादी तक सच्चा प्रेम यही है, तो हमारे बरवादी तक, हमारे अंतीम समय तक यह हमारे शाहत रहता है, अब देखे, Shakespeare जी कहते है, in the last two concluding lines, अंतीम वाला जो दो अंत होने वाला लाइन है, the point comes forward, लेखक आते हैं, लेखक कहते है, with the claim, if anyone declines, लेखक, William Shakespeare जी claim करते हैं, शिकायत करते हैं, उनका कहना है, कि if anyone declines to accept his assertion, assertion means work the way, यहनि हमारा जो work the way है, कि सच्चा प्यार समय के साथ नहीं बदलता है, कि इस बात को यदि कोई काट देगा, then he has not ever loved, तो मैं समझूंगा, कि वा आदि कभी प्यार नहीं किया, nor the point written, this poem, nor the point written, this poem, नहीं तो लेखक कभी लिखा है, आशा कोई कभी दा, William Shakespeare जी कहते हैं, when we read the poem, जब हम लोग पढ़ते हैं, कभी तक आउट वाटली, कभी तके पाहरी चीजों को पढ़ते हैं, we feel love her, we feel as, हम लोग महसूस करते हैं, as it is an urge of a lover, कि या एक urge है, इसमें कई एक urge किया जा रहा है, इसमें निवेदन किया जा रहा है, लोग प्रेमी के दुवारा, to is beloved, अपने प्रेमी का से, but when we dive into the heart of the poem, लेकिन जब हम dive into, dive करते गोता लगाते हैं, into the heart of the poem, कभी ता की, कभी ता में, we come to know, हम लोग जानते हैं, that it is an appeal of a friend, कि या एक दोस्त का appeal है, एक दोस्त के दौरा, appeal किया गया to his friend, अपने मित्र से, who regards marriage, जो शादी को शम्मान देता है, as an obstacle, जो शादी को बादा समझता है, of the way to true love, सच्चे प्यार के रास्ते में, देखिए हुआ क्या था, गिलियम सेक्सपियर जी को, को, Earl of Shodhamton के साथ, बहुत male था, Earl of Shodhamton के साथ, उनकी गहरी दोस्ती थी, और देखिए, Earl of Shodhamton जो उनके दोस्त थे, उनका यह सोच था, कि प्यार जो है, हम लोग का जो सच्चा प्यार है, प्रेम है, उसमें बाधा बन जाएगा, जब भी मैं प्यार साधी करूँगा, तो हम दोनों दोस्त के बीच का प्यार कम हो जाएगा, इसलिए सक्सपियर जी उनको समझाते हैं, इनपैक्ट दपोएट जब कि लिए गार जैईद, Earl of Shodhamton इनका दोस्त जो Earl of Shodhamton है, उनसे अर्ज करते हैं, उनसे विंती करते हैं, टू मैरी साधी कर लो, सच्चा प्रेम के राष्टे में एक बेरियर है, बाधा है, बिट्विन देम उन सब के, यानि सब प्रेम जब होगा, साधी जब होगा, तो देम इन दोनों के बीच में लेखक, विलियम सेक्सपियर और उनको शौदंटन जो है, बीच में उसमें खटास आजा सकता है, ऐसा जो सोचना था, लो सौदंटन जो विलियम सेक्सपियर के दोस्त थे, उनको शम्जाते हैं, विलियम सेक्सपियर, इटी जब सेक्सपियर और सौनेट, या सेक्सपियर जी का एक शौनेट चोदा लाइन की कविता है, कंसिस्टिंग ओफॉर्टी लाइन, जिसमें चोदा लाइन है, दा फॉर्स्ट एट लाइन्स और कोल्ड एह ओक्टेव, इस चोनेट का पर्थम जो आठ लाइन है, इसको ओक्टेव कहा गया है, कविता को ओक्टेव कहा जाता है, तब लिए हम सक्सपियर जी जो ये कविता लिखे ये चोदा लाइन की सोनेट है, और इस कविता का ऊपर वाला जो आठ लाइन है, उसको ओक्टेव कहा गया है, और नीचे वाले चोदा लाइन को सेस्टिट कहा गया है, All the lines rhyme alternately except the last two lines which rhyme regularly करता है कि all the lines सभी line में rhyme alternately except the last two lines दो line के बाद rhyme तुक बंदी जो बदल जाता है regularly मतलब एक निश्चित वही हुआ दो-दो line पर Thanks